हैं बेस्ट इन क्लास का बैकअप टॉर्क मिलने वाला है मतलब जो जो है इसमें एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस मिलने वाली है।
तो आपको है आपको
अब ये जो ट्रैक्टर है नो मेंटेनेंस और फ्यूल सेवर यानी कि कम डीजल जो है खपत करने वाला है।
पहले आपको इस तरह
कि इसमें कोई भी फीचर्स देखने के लिए नहीं मिलते थे, बट आप देख सकते हैं कंपनी ने जो है आपको ऑयल इमर्स डिस्क ब्रेक दे दिए हैं, पावर स्टेयरिंग दे दी है, डुअल क्लच मिलने वाली है। साथ में आपको जो है इस ट्रैक्टर में रिवर्स पीडीयू का भी ऑप्शन कंपनी ने रिसेंटली लॉन्च कर लाइनें यहाँ पर खींच के दी जाती हैं इंजन में।
जो है तीन दिया है।
और ये जो है इस ट्रैक्टर के इंजन को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गफुल बनाने के लिए कंपनी ने ये जो है बहुत रिसेंटली बदलाव किया है।
में हाइड्रोलिक और
पावर स्टीयरिंग के अंदर भी कंपनी ने डुअल पंप लगा के दिए हुए हैं और ये जो है ऑलमोस्ट 30 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल सप्लाई देते हैं, जिससे आपको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर शानदार परफॉर्मेंस मिलती है।
अब कंपनी ने इस ट्रैक्टर
ट्रैक्टर को सिंगल एक्टिंग नहीं बल्कि dual acting balance type power steering के साथ में लॉन्च। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों इस ट्रैक्टर में जो आपको खिंचाई की क्षमता है वो पहले से भी ज़्यादा मिलने वाली है, क्योंकि कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर को high best in class backup torque के साथ में लॉन्च कर दिया है।
कर दिया है।
और दोस्तों इस ट्रैक्टर में कंपनी ने जो है 2022 के अंदर इतने सारे बदलाव कर दिए हैं जिससे ये ट्रैक्टर अपनी श्रेणी में एक्स्ट्रा पावर परफॉर्मेंस देने वाला है, लो मेंटेनेंस के अंदर चलने वाला है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो आपको माइलेज है वो भी बहुत ज़्यादा मिलने वाला है, जिससे ये ट्रैक्टर फ्यूल सेवर भी जो है आपका करने वाला है। तो नमस्कार दोस्तों, आज की फिर एक न्यू वीडियो में स्वागत है आप सभी का। दोस्तों इस चैनल पे आपको जो है इसी तरह की मोर इन्फॉर्मेटिव इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिलती हैं। तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये फुल डिटेल रिव्यू वीडियो। तो सबसे पहले जैसा कि हमने आपको बताया था, इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं कंपनी ने जो है किसानों की सुविधा का ध्यान रखते हुए हर एक चीज़ की जो है स्टिकर लगा के इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। मतलब इस ट्रैक्टर में यहाँ पर लिखा हुआ है एक्साइड, एक्साइड मतलब दोस्तों इस ट्रैक्टर में जो आपको बैटरी मिलने वाली है मेंटेनेंस फ्री एक्साइड कंपनी की 12 वोल्ट अठहत्तर एच के साथ में आने वाली कंपनी जो है आपको इस ट्रैक्टर में बैटरी ऑफर करने वाली है। इस ट्रैक्टर का जो बैटरी बॉक्स है साइड बैटरी बॉक्स के साथ में आता है। यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में पावर स्टीयरिंग और हाइड्रोलिक के अंदर पंप मिलते हैं, डुअल पंप मिल जाते हैं, जो कि ऑलमोस्ट 30 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल सप्लाई करके हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग को शानदार परफॉर्मेंस करने का मौका देते हैं। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का इंजन ऑयल फिल्टर मिल जाता है। इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक फिल्ट्रेशन के लिए जो कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में ऑयल फिल्टर लगाया है, काफ़ी बड़ा ऑयल फिल्टर लगा के दिया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन बेटर तरीके से हाइड्रोलिक के अंदर सेंसिंग, स्मार्ट सेंसिंग के साथ में वर्क करे। स्टीयरिंग के अंदर बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको dual acting hydraulic balance type power steering मिलने वाली है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में 12 वोल्ट छत्तीस एम पी एल का अल्टरनेटर मिल जाता है। और यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं ड्राई टाइप डुअल एलिमेंट वाले एयर फिल्टर के साथ में जो है इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया है। रेडिएटर के अंदर यदि हम बात करेंगे तो काफ़ी बड़ा कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में रेडिएटर दिया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन बेटर कूलेंट सिस्टम के साथ में वर्क करे। और इस ट्रैक्टर में जो है आपको heavy duty company fitted almost पचहत्तर के जी का फ्रंट बम्पर देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में बॉस कंपनी के डुअल डीजल फिल्टर मिल जाते हैं, 12 वोल्ट दो किलो वाट तक की सेल्फ स्टार्टर मोटर मिल जाती है। इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें दोस्तों इंजन के अंदर तो बॉस कंपनी का फ्यूल लाइन पंप मिल जाता है। इस ट्रैक्टर में मिलता है उनतीस सौ उन्यासी सीसी का चार cylinder water coolant 50 एचपी का इंजन जो कि ऑलमोस्ट एक सौ अठासी न्यूटन मीटर तक की टॉर्क जनरेट करता है और इस ट्रैक्टर में जो आपको 60 लीटर तक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हम फुल डिटेल रिव्यू कर रहे हैं, ये है ट्रैक स्टार कंपनी की तरफ से आने वाला ट्रैक स्टार का 550 जो कि 50 एचपी के साथ में आता है। इस ट्रैक्टर में यदि हम फ्रंट लुक के अंदर बात करें तो ट्रैक ट्रैक स्टार का जो है आपको इस ट्रैक्टर में डेलिकेटेड लुक देखने के लिए मिल जाता है, लोगो मिल जाता है और इस ट्रैक्टर का साइलेंसर जो है बहुत ईजी टू ऑपरेट होता है, मतलब निकालने धरने में आपको एक भी परेशानी नहीं होने वाली। राइट तरफ में यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में ट्रैक स्टार 550 की बैजिंग मिल जाती है। ग्रोमैक्स सीरीज के अंदर जो है ये ट्रैक्टर आते हैं और यहाँ पर जो है कंपनी आपको इस ट्रैक्टर में सिक्स ईयर की इंजन मैन्युफैक्चरिंग वारंटी भी ऑफर करती है। दोस्तों, फ्रंट एक्सल के अंदर बात करेंगे, एकदम हैवी ड्यूटी मुड़े वाले जो है आपको इस ट्रैक्टर के फ्रंट एक्सल मिल जाते हैं, जो कि अपनी शानदार परफॉर्मेंस के लिए जाने जाते हैं, लॉन्ग लाइफ के लिए जाने जाते हैं। इस ट्रैक्टर में यदि हम टायर साइज के अंदर बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर का जो आपको अगला टायर मिलता है सात पचास बाय सोलह का मिल जाता है और पिछले टायर के अंदर यदि हम बात करेंगे तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में चौदह नौ का टायर ऑफर किया हुआ है। साथ ही दोस्तों, यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में डोजर वगैरह की भी पॉइंटिंग प्रोविजनल पहले से करा के दी हुई है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में डायरेक्ट डोजर वगैरह की इंस्टॉलेशन ले सकते हैं। फुट स्टेप पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में इंजन से कनेक्ट करके दिया जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लाइफ के लिए जाना जाता है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में heavy duty company fitted passenger grab handle almost तीन जगह से सपोर्टिंग बार वाला देखने के लिए मिलता है। और इस ट्रैक्टर का जो प्लेटफॉर्म है, एकदम कंपनी ने यहाँ पर फ्लैट प्लेटफॉर्म के साथ में इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया है, लेकिन इस ट्रैक्टर में जो है आपको सेंटर शिफ्ट गियर बॉक्स देखने के लिए मिलता है। आइए ले चलते हैं आपको इस ट्रैक्टर में ऊपर की तरफ और बात करेंगे इस ट्रैक्टर के डैशबोर्ड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में मिलने वाली इन्फॉर्मेशन की। तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में डिजिटली और एनालॉग दोनों तरह का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिलता है, जिसमें यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में oil temperature, fuel efficiency, live RPM, साथ में ट्रैक्टर के टेम्परेचर और यहाँ पर ट्रैक्टर के टोटल ड्रिवन घंटे देखने के लिए मिल जाते हैं। मिरर प्लेसिंग पोजीशन की बात करेंगे तो शानदार जगह में प्लेस है, जिससे आपको पीछे की तरफ की जो विजिबिलिटी एकदम क्लियरली मिलने वाली है। यहाँ ड्राइवर के राइट तरफ की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको ट्रैक्टर के डीसीपीसी लीवर मिल जाते हैं। साथ में यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको ट्रैक्टर में डिफेंशियल गियर भी ऑफर किया हुआ है, जो कि सेफ्टी के लिहाज से काफ़ी अच्छा फीचर्स माना जाता है। इस ट्रैक्टर में ब्रेकिंग के अंदर बात करेंगे तो oil immerse multiplate disc brake देखने के लिए मिलने वाले हैं। और साथ ही इस ट्रैक्टर में गियर बॉक्स जो है आपको सेंटर शिफ्ट कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में गियर बॉक्स दिया हुआ है, जिसमें आपको मेन चार गियर, इसी में रिवर्स का गियर मिल जाएगा और ठीक इसी के बाजू से जो है आपको यहाँ पर लोहाई का गियर मिल जाएगा। क्लच के अंदर बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में जो आपको डुअल क्लच मिल जाती है, जैसे इसी से जो है आप इस ट्रैक्टर का ट्रांसमिशन और साथ में पीडीयू ऑपरेट करने वाले हैं। पीडीयू लीवर की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में 540 स्टैंडर्ड आरपीएम में वर्क करने वाला मल्टी गियर स्पीड पीडीयू मिल जाता है, जो कि रिवर्स पीडीयू के साथ में आता है। साथ ही यहाँ पर टूल वगैरह स्टोरेज करने के लिए फाइबर का टूल बॉक्स कंपनी जो है आपको इस ट्रैक्टर में ऑफर करके देती है।
दोस्तों, इस ट्रैक्टर में बात करें और भी ज़्यादा फीचर्स की, सीट को लेके यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर में तो यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में मल्टी एडजस्टेबल के अंदर सीट दी हुई है, जिसमें आपको हर इंसान अपनी कदकाठी के हिसाब से इस ट्रैक्टर की सीट को एडजस्ट कर सकता है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में लो हाई का गियर मिल जाता है। फेंडर के नीचे यदि हम गैप की बात करें इस ट्रैक्टर में तो काफ़ी शानदार मेंटेन करके रखा हुआ है कंपनी ने, जिससे आपको पड़लिंग मचौआ करते समय इस ट्रैक्टर के फेंडर नहीं बुझने वाले। और अब कंपनी जो है आपको इस ट्रैक्टर में टोल फ्री नंबर भी जो है ऑफर करती है, जिससे आप इस ट्रैक्टर की सर्विस सेंटर से डायरेक्ट जुड़ के अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में heavy duty company fitted single distributor valve देखने के लिए मिलता है, जिससे आप टाली अप डंप कर सकते हैं। टॉपलिंग होल्डर बार की बात करें तो टॉपलिंग को होल्ड करने के लिए बहुत अच्छी यहाँ पर पिन लगा के कंपनी ने दी हुई है। साथ ही इस ट्रैक्टर की जो आपको पोटेंशियल मतलब डेफ्ट ड्राफ्ट कंट्रोल बार मिलता है, सिंगल पॉइंट मिलता है, जिसमें आपको टॉपलिंग फंसाने के लिए single point, fully automatically draft and draft control bar के साथ में यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट सॉकेट बार मिल जाता है। इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें रियर एक्सल को लेके तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में non planetary reduction type rear axle देखने के लिए मिलता है। पीटीयू के अंदर बात करेंगे दोस्तों इस ट्रैक्टर में तो ये ट्रैक्टर आता है 50 एचपी के साथ में। इस ट्रैक्टर में मिलता है 43 यानी कि 43 एचपी का मल्टी गियर स्पीड के साथ में आने वाला पीटीयू। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज मिल जाता है, रिफ्लेक्टर की पोजीशन मिल जाती है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो आपको अब टॉर्क मिलने वाला है, बेस्ट इन क्लास का बैकअप टॉर्क कंपनी जो है आपको इस ट्रैक्टर में देखने के लिए मिलेगा। साथ ही इस ट्रैक्टर में फ्यूल कंजप्शन की यदि हम बात करें तो इंजन के अंदर दो सौ अंठावन और पीटीयू के अंदर तैंतीस दशमलव दो किलोवाट का जो है आपको इस ट्रैक्टर में इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन देखने के लिए मिलता है। और इस ट्रैक्टर में यदि हम लिफ्टिंग कैपेसिटी के अंदर बात करें तो ऑलमोस्ट 1700 केजी की बेहतर क्षमता वाली जो है कंपनी आपको इस ट्रैक्टर में लिफ्ट कैपेसिटी ऑफर करती है। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में गोल वाली चौकोर बैक हेलोजन लाइट मिल जाती है, जो कि नाइट के अंदर आपको काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी देखने के लिए मिलने वाली है। तो दोस्तों ये थी ट्रैक स्टार कंपनी की तरफ से आने वाले ट्रैक स्टार 550 ग्रो मैक्स की खूबियों से भरी फुल रिव्यू वीडियो। आशा करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।